हेलो गाइज, what's going on? तो आजकल हम सभी लोग एक स्मार्टफोन जरूर यूस करते हैं और इसमें एक WhatsApp जरूर होता है तो obviously WhatsApp एक हमारे जिन्दगे के एक most important part बन चुका है मगर इसी WhatsApp के बारे में आज मैं आपसे कुछ tricks और features शेयर करूँगा ताकि आपका जो WhatsApp का user experience है वो और अच्छा बन सके आप अपने WhatsApp को और ज्यादा useful बना सके तो कुंसी है ये tricks और features? Let's find out What's up guys, welcome to Flip Bib में हो आपका दोस्त चिन्मर So first of all, चैनल को subscribe कीजिए और उस वीडियो के साथ साथ और वीडियो भी देखिए क्योंकि मैं हमेशा ऐसे कुछ अच्छे वीडियो लेके आता रहता हूँ तो आज हम बात करेंगे WhatsApp के बार में मतलब WhatsApp तो आजकल हर कोई यूज करता है और WhatsApp हमारा most important part बन चुक है हमारे जिन्दगी का तो इसके कुछ ट्रिक्स है या फिर फीचर से जो आजकल हर किसी को यूज करना ज़रूरी है या फिर आपका जो यूजर एक्स्पेंसिव वो इससे और ज्यादा बढ़ सकता है तो आज मैं इसी बारे में आपसे बात करूँगा आपको मैं बताऊंगा कुछ ट्रिक्स और फीचर जो आप वाटसर में यूज कर पाएंगे तो पहला फीचर है आप किसी भी एक इनसान को अपने ग्रूप में से प्राइवेटली रिप्लाय दे सकते हैं जैसे कि आप किसी ग्रूप में चैटिंग कर रहे हैं बहुत सारे लोग वहाँ पे आपके साथ बात कर रहे हैं और उसमें से एक अपके दोस्त के या फिर इनसान के एक मेसेज को आपको प्राइवेटली रिप्लाय करना है और वो किसी को पता भी ना चला है ऐसा आपको लोगता है आपको क्या करना है उस ग्रूप में जाना है तो मैं सबसे बिल आपको बता दूँ यहाँ पर मैंने एक एक ग्रूप क्रेयर किया है इसी वीडियो के लिए और यहाँ पर कुछ जो कॉन्फिदेंशल इंफॉर्मेशन वो इसको हाइड करूँगा मगर आपको पूरे वीडियो में आपको पूरी जानकरे में जाएगगे तो जैसे कि इस गूरूप में आपको जाना है वहाँ पे जाकर आपके किसी भी एक मेसेज क давक को ओल करना है hold करने के बाद वहाँ पर आपको तीन डॉर्स आएगे उसको क्लिक करने के बाद reply privately पर आपको क्लिक करने है तो directly जिस इनसान का वो message है उसको directly आप उसके chat में जाकर privately reply कर पाएंगे तो यह बहुत अच्छा वीचर है ताकि किसी को पता ना चले और आप उसको privately उस message पर reply दे सके तो कई बार हम WhatsApp पे हर किसी के साथ बहुत सारी chatting कर लेते हैं बहुत सारा data है वो एक दूसरे के साथ share कर लेते हैं मगर आपको पता होता है कि आपने किसके साथ कितना data share किया है और फिर किसको कितना data आपने किसके साथ कितना data share किया है अपने किसके साथ कितना data share किया है अपना जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ तो बात कहते हैं तीसरे trick के बारे में अगर आपको किसे को एक message send करना है मतलब एक reply देना या फिर message send करना है मगर आपको online भी नहीं जाना है WhatsApp पे तो आप क्या करेंगे आपको simply अपने mobile पे Google Assistant को on करना है साथ ही में उसके बाद वहाँ पे आपको बोलना है कि send message to someone जिसका आप भी नाम लेंगे वहाँ पे उसके बाद वह आपसे पूछेगा कि आपको क्या message send करना है तो आपको message बताने है उसको उसके बाद वह Google Assistant जो message type करेगा और directly send कर देगा इसके मदद से आप अपने WhatsApp पे online जाए बिना भी उस अदमी को या फिर उस इंसान को message कर पाएंगे तो हम सभी को बता है कि WhatsApp में एक feature है जिसके मरे से आप अपना जो last scene वो hide कर देता है मगर उससे क्या होता है अगर आप अपना last scene hide कर देते हैं तो आप दूसरे का भी last scene नहीं देख पाते हैं तो यहाँ पर और एक त्रीक है जिसके मरे से आपना last scene वो hide ना करेंगे फिर भी आपका last scene वो किसे को पता नहीं चेलेगा कैसे आपको यहाँ करना है आपको अपने mobile में airplane mode on करना है उसके बाद आपने वाट्सप में जाना है और उसके बाद इंटरेट चालो होने के बाद आपका जो मेंसेर डिरेक्ली सेंट हो जाएगा और आपका जो लासीन है वो जो पहले वाला लासीन होगा वही देखेगा अभी वाला लासीन नहीं देखेगा एक अच्छी ट्रीक है अगर आप यूज करना चाहते हो तो तो आज आप यूज वाल पेपर के ऊपर आपको एक थीम करके ऑप्शन में लगा वहाँ पे क्लिक करेज़े और वहाँ पर आपना जो थीम है वो डार्क मोड पे सेट कर दीजिए और आपको बाहरान के बाद आपको पता चला कि आपको वाट्सआप वो पूरा डार्क थीम में चलत लेजित अहले कंबरेज जब आपको वाट्सआप वाट्सओक है तब आपको जाते हैं सिसे एक आपको थीमात क Arya को सिर्फ करना था या फिर उसमेसिद्र आपको देखना होता है वागर बहुत सदरऊनwe मतलब आप बीजी हो जाते हैं और आपको इसको बाद में पढ़ना है तो आप क्या करेंगे आपको उस मेसेज पे सिर्फ या फिर उस इंसान के वाट सब्सक्राइब करके रखना है उसके बाद जो टीन डॉट से उसको क्लिक कीजिए और साथ ही में वहां पर उसको मार्क एस उससे क्या हो जाएगा उस पर यहाँ पर एक ग्रीन डॉट आ जाएगा और जब तब आप उस मेसेज को पढ़ना ही लेते वहाँ पर ऑप एस इसा ही रहेगा जब आप अगर अगर वाटसब के चैटिंग को इंट्रेस्टिंग बनाना है उस के फॉन को अगर चेंज करना त तो यहां पर बहुत सारे fonts है और जिसके बार में हमें पता भी नहीं है और इसके जो symbols है वह भी पता नहीं है तो इसके लिए ट्रिक भी है जैसे कि अगर आप किसी भी एक message पर क्लिक कर देते हैं वहाँ पर किसी को एक message टाइप देते हैं हाई तो एक normal high message जाएगा ही साथी में अगर आप टाइप करते हैं star high और star उसके बाद यह जो font है वो चेंज हो चुका है साथी में अगर एक और और एक option है जैसे कि आप यह symbol यूज करते हैं उसके बाद high type क बन जाएगा मगर यह सारी symbols हमेरे ध्यान में नहीं रह सकते हैं तो हम क्या करना है हमें क्या करना है उस message पर click करके रखना है मतलब फोल्ड करके रखना है यहाप आपको बहुत सारे options मिल जाएगे जैसे कि आपके italic मिल जाएगा बोल्ड मिल जाएगा या फिर monochrome जैसे बह आपके वीडियो और यह टिक्स पसंद आए होगे और आप इसको यूज़ भी करेंगे अगर आपको इन में से एक बी ट्रीक अगर अच्छा लगोना तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर दीजे क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ज्यादा वक्त लगता है और मैं आपक झाले